तंत्र मंत्र पर विश्वास हर कोई रखता है, लेकिन अंधविश्वास का एक खेल भी चलता है। ये अंधविश्वास उन लोगों की तरफ से फैलाया जाता है जो कि तंत्र क्रियाओं के नाम पर ढोंग रचते हैं, गोरख धंधा चलाते हैं। लेकिन लोगों के भीतर में जागरूकता लाने और तंत्र विद्या के वास्तविक चीज़ों को आ, उससे पहचान कराने या कहिए कि तंत्र विद्या की जो आ, आदि जो आ, एक तरीके से कहिए कि उनकी आ, पहचान रही है कि किस तरीके से भारत के भीतर में एक विद्या निरंतर चलते रहा है। तो इन्हीं तम, तमाम विषयों पर बातचीत करने के लिए मेरे साथ है इस वक्त आचार्य शशि मोहन बहल जी, जिनको कि तांत्रिक बहल के तौर पर लोग ज़्यादा जानते हैं, वैसे इन्हें व्यवहारिक बहल भी कहते हैं। तो आखिर ये सब जो है क्यों कहा जाता है, कैसे उनकी ये पहचान बनी, इन तमाम विषयों पर बातचीत करने के लिए मैं शशि बहल जी यानी कि तांत्रिक बहल जी आपसे सर ये जानना चाह रहा हूँ कि क्या तंत्र विद्या पर वैसी आस्था, वैसे ही भरोसा आज भी कायम है जैसे कि हम अपने पुरातन दिनों में सुनते रहे हैं? जैसे मेरी उम्र तो बहुत कम है, लेकिन मैं अपने पूर्वजों से ऐसे तमाम विषयों पर बातचीत करते हुए सुनते हुए कहा जाता था कि उस पर एक विश्वास रहता था, लोग घर परिवार के लोग जाते थे। लेकिन एक आज के दौर में इसको लेकर के एक बाजारवाद के दौर में एक बड़ा खेल चल रहा है, चाहे वो हर कहीं देखने को मिले, जैसे कि अब तो मीडिया के ज़रिए इसका एक व्यापक जाल फैलाया जा चुका है।
देखिए, हमको इस बात को समझना होगा, तंत्र के विषय में निंदा भी है और अच्छाई भी है। यही एक ऐसी विद्या है जो अनेकों विरोधों, अनेक निंदा के बाद भी आज भी जीवित है। जितना पाखंड, जितना ढोंग इस विद्या में है, उतना किसी अन्य विद्या में नहीं है। इसके बाद भी ये विद्या जीवित है। यही इसका जो है ना सत्य होने का सबसे बड़ा प्रमाण है। अगर ये विद्या सत्य ना होती तो अब तक कब की मिट गई होती। कि विद्या का नाम खराब करने वालों की कमी नहीं है, परंतु ऐसे लोग भी हैं जो इस विद्या को आज भी जीवित रखे हुए हैं।
आ, मैं वही जानना चाह रहा हूँ कि ऐसा क्या है कि जो कि इसका आड़ लेकर के अंधविश्वास फैला रहे हैं या फिर गोरख धंधा चला रहे हैं, और मीडिया के भीतर भी ये भ्रामकता आ चुकी है, एक व्यापक तौर पर जाल बिछ गया है। आप अखबारों में देखिए तो अलग-अलग जो है विज्ञापन रहते हैं कि आप अमुक तंत्र क्रिया करिए, अमुक साधना करिए, इनसे मिलिए, बंगाली बाबा से मिलिए, उनसे मिलिए, ऐसे प्रचार वाली चीज़ें रहती है जिसके लोग जो है चक्कर में आते हैं और पैसा भी देते हैं और बाकी सारी चीज़ें भी गंवाते हैं।
देखिए, जो तंत्र है, उसको तो सत्य है, उसको कोई इनकार नहीं कर सकता। परंतु जब हम धोखा खाते हैं तो इसमें हमारी ही कमी होती है। हम ये भूल जाते हैं कि जो सामने वाला दावा कर रहा है, क्या वो संभव है? कोई अगर आपको बंगाली बाबा या इस टाइप की जो अखबारों में विज्ञापन देते हैं, चौबीस घंटे में चमत्कार, चार घंटे में चमत्कार, फ़ोन पे चमत्कार, क्या ये संभव है? हम ये क्यों नहीं समझते? जब हम ये नहीं समझते कि ये चमत्कार नहीं हो सकता तो हमें उन पर जाना ही नहीं पड़ेगा, हम जाएँगे ही नहीं। परंतु कहीं हमारा लालच हमें आकर्षित करता है कि हम उन पर जाएँ और हम जो है अपने काम को कहें, और परिणाम में क्या होता है कि हम लुट जाते हैं और दोष तंत्र को देते हैं। जबकि तंत्र बहुजन हिताय, बहुजन सुखाय विद्या है। इसका जन्म जो हुआ था इन लोगों के हित के लिए हुआ था। हर युग में इसके मानने वाले भी रहे और इसके ना मानने वाले रहे। देखिए, एक चाकू है, अगर आप उससे अपना गला काट लेते हैं तो इसमें चाकू का दोष, और आप सब्जी काटते हैं, फ्रूट काटते हैं तो इसमें किसकी ज्ञान है, कौन इसको समझ रहा है? परंतु चाकू वही है, परंतु उसके जो कर्म अलग हो गए, एक कर्म बुरा है, एक कर्म अच्छा है। तो इसी प्रकार तंत्र भी विद्या है, बहुजन हिताय है, बहुजन सुखाय है, परंतु इसका लाभ उठाने की हमारे पास कला होनी चाहिए, हमको इतनी समझ होनी चाहिए, हमें इतनी परख होनी चाहिए कि हम ये परख सकें कि ये व्यक्ति गलत है और ये व्यक्ति सही है, ये काम हो सकता है, ये काम नहीं हो सकता। जो व्यक्ति आपके सामने बात करते ही पैसों की बात करता है, धन की बात करता है, रामायण में भी एक जगह कहा गया है कि जो ये कहता है कि मैं कर सकता हूँ, तुम नहीं कर सकते, वो धोखा देता है। तो यही बात है कि तंत्र के अंदर कि हम इसी चक्कर में आकर्षण में फंस जाते हैं, उनके उनकी बड़ी बड़ी बातें, उनके बड़े बड़े दावे, इसके चक्कर में आके हम अपना धन लुटा बैठते हैं।
वैसे तांत्रिक बहल जी को पूरी दुनिया जो है जानती है और आप सब भी जो है हो सकता है जो लोग देख रहे होंगे वो सब भी जानते होंगे, लेकिन फिर भी अगर आप और बहुत कुछ जानना चाहते हैं तो आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। तांत्रिक बहल जी की 500 से अधिक किताबें छप के आ चुकी है। एशिया बुक में आपका नाम दर्ज है। सर, तो जो किताबें आप लोगों के लिए लेकर आए हैं उसमें किस तरह के जो हैं चीज़ें हैं, उसको कैसे जो है पढ़ा जा सकता है, क्या ऑनलाइन भी हैं वो किताबें, और क्यों जो है पढ़ना ज़रूरी है अभी के समय में तंत्र विद्या को?
मेरी किताबें अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, इन पे तो हैं ही, और आम बुक सेलर्स पे भी मिलती, एच व्हीलर, सब जगह उपलब्ध होती हैं। मैंने ये प्रयत्न किया है कि मेरी पुस्तकें भ्रमित ना करें, जो सच्चाई को सामने रखें, जो सत्य है वही सामने दिखाएँ।
मतलब जैसे कि जो लोग अगर तंत्र विद्या के फेर में पड़े हो या फिर वो तांत्रिक क्रियाओं के ज़रिए अपना हित साधना चाहते हो, वो कम से कम सावधान हो जाए, पहले एक बार आपकी किताब ज़रूर पढ़ लें।
नहीं, देखिए, मैं एक बात कहता हूँ, जो लंबे लंबे दावे करते हैं, बड़े बड़े दावे करते हैं, बड़े बड़े आश्वासन देते हैं, क्या कभी आपने देखा है कि उनके कभी आश्वासन या उनके दावे पूरे हुए? एक भी नहीं। जो ठग हैं, जो इसके केवल उसको धन कमाने का माध्यम समझते हैं, वो कहते हैं अपना पैसा मिल जाए, हमारे को क्या काम हो या ना हो। ऐसे लोग कोई ना कोई पाखंड फैलाते हैं, अपने आगे वेतन भोगी कर्मचारी रखते हैं अपने पास, ताकि वेतन दें उन्हें, और वो उनका काम यही है कि वो जो उनकी पब्लिसिटी करें, उनका प्रदर्शन प्रकार वो करें, विज्ञापन करें, ताकि उन पर अधिक से अधिक क्लाइंट आए।
हम्म। हम्म।
जबकि उनका सत्यता से कोई, क्या सूरज जब उगता है तो कहता है कि मैं आ गया हूँ, उठ जाओ।
हम्म।
क्या चंद्रमा ये कहता है जब आ गया कि मैं आ गया हूँ सो जाओ? नहीं, उनकी उपस्थिति ही इस बात का प्रमाण है कि अब हमको जागना चाहिए या अब हमको सोना चाहिए।
हम्म।
इसी प्रकार कि जब हम सत्य को परखेंगे तो हमें अपना आप ही समझ आ जाएगी कि हमें इनके चक्करों में नहीं पड़ना। जो काम हो नहीं सकता, जो असंभव है, हम उसके चक्कर में ना पड़े।
तो आ, मतलब आप ये भी कह रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग जो कि इसको धंधा बना लिए हैं, अपना साम्राज्य स्थापित कर लिए हैं, चाहे वो विज्ञापन के ज़रिए हो, मीडिया के ज़रिए हो, और अपने आप को एक बड़ा बाबा, बड़ा सिद्ध बाबा बताने की कोशिश करते हैं। आ, ऐसे कई उदाहरण हैं जिनके खिलाफ अभी कार्रवाई हुई, छापे छापे पड़े और फिर उनका खुलासा हुआ चरित्र।
बहुत सारे हैं।
तो ऐसे लोग जो है आ गए हैं इस धंधे में।
देखिए, आप एक चीज़ को देखिए कि इन सबके पीछे पैसा आकर्षण है, धन आकर्षण है। जितने भी धन को बेर हैं वही पाखंड फैला रहे हैं। आप देखिए, कोई भी ऐसा व्यक्ति जो साधारण है, क्या कभी इसमें पाया गया है संलिप्त? जितने पाए गए सब धन को बेर पाए गए। जो अच्छा पैसा था, अच्छी ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रहे थे, अच्छा विज्ञापन कर रहे थे, चाहे वो अखबार हो, चाहे वो कहीं भी कोई भी मीडिया हो, उसमें सब में उनका विज्ञापन चलता था। और वो नतीजा क्या हुआ कि आज जो है वो अपनी जगह पहुंच गए जहां उनको पहुंचना था।
हम्म, जहाँ उनको पहुँचना था। अच्छा सर, मैं ये भी जानना चाह रहा हूँ, चूँकि साधना, आप एक साधना के लिए यहाँ पे पहुँचे हैं जो कि वर्षों से यहाँ पे हो रहा है, उसमें कल आप उपस्थित रहेंगे, तो ये जो साधना वाली जो क्रिया है, जैसे शमशान साधना की क्रिया में आए आपको रहना है, तो ये क्रियाएं क्यों की जाती है और इसका क्या लाभ है लोगों के बीच में, और क्या वास्तविक तौर पे साधना के ज़रिए किसी चीज़ को सिद्ध किया जा सकता है?
नहीं, ये तो निश्चित है कि साधना के द्वारा सिद्ध तो होता ही है। परंतु आप एक बात देखिए कि दवा, औषधि डॉक्टर की कहे के अनुसार आप लेते हैं तो उससे आप स्वस्थ हो जाते हैं। परंतु जब डॉक्टर के कहे के अनुसार नहीं लेते, अपनी मर्ज़ी से अनलिमिटेड ले लेते हैं तो आप रोगी भी हो जाते हैं। बस यही अंतर है कि हम जो है, जो भी तांत्रिक है, जो भी इस विद्या को जानने वाला है, वो आपको सही मात्रा में सिखाएगा, सही बात बतलाएगा, सही रास्ता दिखलाएगा। और जब सही रास्ता दिखलाएगा तो निश्चित रूप से लाभ होगा आपको, ना लाभ होने वाली कोई बात नहीं है।
आ, वैसे कई बार ये भी होता है ना कि लोग अगर जो है कोई चीज़ को कह रहे हैं वो पूरा हो जा रहा है, एक विश्वास बढ़ते जा रहा है, तो फिर उसके पीछे एक हुजूम सा उमड़ पड़ता है, बड़े-बड़े लोग जो है उनसे जुड़ जाते हैं। तो क्या आपसे भी कोई नेता अभिनेता जुड़ा क्या?
जी कभी नहीं, आज तक नहीं, इस समय तक जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ कभी नहीं जोड़ा मेरे से। और मैं ये ज़रूर कहूँगा, मैं ज़रूर आपसे निवेदन करूँगा कि तंत्र का जो प्राच्य विद्या है उनका वास्तविक रूप को सामने लाने के लिए मीडिया से अच्छा कोई माध्यम नहीं है। मीडिया ही है जो उनको सही प्रकार से समझा सकती है। और साधना का पक्ष है, साधना तो देखिए एक लंबा सतत प्रयास है जो करना पड़ता है। और बड़े खेत की बात है, बड़े दुख की बात है, आज जब इंसान की ज़रूरत बहुत छोटी है और उसमें उसका गुजर हो सकता है तो ये अनाप शनाप पैसा लेते हैं। उसमें तंत्र में तो कितना खर्च करते हैं ये तो वही जाने, वो सब बाकी तो अय्याशी में जाता है।
हम्म।
जो मैंने अब तक अनुभव किया है, जो मैंने देखा है, मैंने अपने पचपन वर्ष के अनुभव में।
हम्म। मतलब विद्या की आड़ में धंधा भी चला रहे हैं, अय्यास भी हो चले हैं ऐसे लोग।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। वो देखिए अभी आपके सामने इसको कहने की ज़रूरत नहीं है, ये तो आज प्रकाश में आ चुकी है बात कि आज कहाँ है वो, उनके जो सही स्थान अपनी जगह वो पहुँचे हुए हैं और लाख प्रयत्न करने के बाद भी वहाँ से नहीं निकल पा रहे क्योंकि कर्म इतने ख़राब थे। आज वही है।
वैसे मैं सर के बारे में ये भी बता दूँ आप सबको कि आप बैंक में नौकरी करते थे, 25 वर्ष तक जो है सक्रिय रूप से आपने जो है बैंक में काम किया, लेकिन उसके साथ-साथ आप काफ़ी कम आयु में ही तंत्र विद्या से जो है जुड़ते चले गए और उसके बाद फिर आपने इसको एक साधना के तौर पर जीवन में अपनाया और आप जगह-जगह जाकर के वो तंत्र विद्या के बारे में लोगों को जागरूक करते हैं, बताते हैं कि वास्तविक तौर पर तंत्र साधना का मतलब क्या है। एक आखिरी संदेश आपसे Lalluram डॉट कॉम के लिए लेते हैं, छत्तीसगढ़ वासियों के लिए क्या कहना चाहेंगे इस छत्तीसगढ़ में आकर के Lalluram डॉट कॉम के ज़रिए समूचे देश और दुनिया वालों को?
देखिए, इंसान का जीवन है तो समस्याएँ भी है।
अगर आपके लिए स्वास्थ्य है तो रोग भी है। साइड बाई साइड तो चलते, दिन है तो रात भी है।
हम्म।
बस आप इतना समझ लीजिए कि समस्या के समाधान की खोज तो अवश्य करिए, परंतु खोज इस सीमा तक न चली जाए कि आप लोभ में आ जाएँ और फंस जाएँ।
हम्म। हम्म।
और उस वक्त आप जो है धन नष्ट करके सिवा पछताने के आपके पास कुछ न रहे। कम से कम कोई भी कार्य किसी को देने से पहले या किसी भी विश्वास करने से पहले एक बार देखें ज़रूर क्या वो विश्वास के काबिल है या नहीं।
हम्म, बिल्कुल। तो हमसे बात कर रहे थे आचार्य शशि मोहन बहल, जिनको कि तांत्रिक बहल के तौर पर जाना जाता है। और आप जो है तांत्रिक बहल को देख और सुन रहे थे कैमरामैन श्याम के ज़रिए और मुझे भी। और आप सबसे मैं यही कहूँगा कि Lalluram डॉट कॉम ज़रूर देखते रहिए, क्योंकि आपको तंत्र भी मिलेगा, मंत्र भी मिलेगा, यंत्र भी मिलेगा और इसके ज़रिए सर्वत्र मिलेगा। बस आप विश्वास रखिए, अंधविश्वास नहीं।